हेलो फ्रेंड तो आज हम बनाने जा रहे हैं poha. तो इसके लिए पहले हमें कढ़ाई ले लिए हैं, उसमें हम थोड़ा सा तेल ऐड कर लिए हैं। तो पहले हम मूंगफली फ्राई करके निकालेंगे। तो देख सकते हैं इधर मेरा मूंगफली जो है वो फ्राई हो गया है। अब हम सारे को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम उसी तेल में आधा छोटा चम्मच जीरा, एक हरी मिर्च, कढ़ी पत्ता और प्याज हम सबको हल्का फ्राई करेंगे प्याज को। अब हम यहाँ ले लिए हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और नमक, एक चम्मच चीनी, एक छोटा चम्मच काला नमक। अब सबको हम हल्का फ्राई करेंगे मसाले को। तो इधर मेरा मसाला जो है वो फ्राई हो गया है। इधर हम poha ले लिए हैं, यानी कि चूड़ा हम उसे भिगो के रख लिए थे। अब हम उसे चूड़ा ऐड करके इसमें हम अच्छे से अब फ्राई करेंगे। Poha को हम पाँच मिनट के लिए पहले ही भिगो करके रख लिए थे। अब हम इसमें ये भुंजा हुआ मूंगफली ऐड करेंगे। तो मेरा poha बनके तैयार है। यदि आपके पास मार्केट वाली नमकीन हो तो आप ऊपर से थोड़ा सा नमकीन भी ऐड कर सकते हैं। तो मेरा poha जो है वो बनके तैयार है। तो आज की recipe कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।